प्राप्त कर लिया। आपके लिए कौन सा मार्ग सुगम है? मैं एक बात कहता हूं, भगवती सीता अगर ज्ञानियों से पूछा जाए कि सीता जी किस रूप में आपको दिखाई देती हैं, तो ज्ञानी कहते हैं सीता जी मुझे मुक्ति के रूप में दिखाई देती हैं। किसके रूप में? मुक्ति के रूप में। लेकिन भक्तों से पूछा गया कि आपको सीता जी किस रूप में दिखाई देती हैं, तो भक्तों ने कहा मुझे तो भक्ति के रूप में दिखाई देती हैं। तो ज्ञानी कहता है कि मुझे सीता जी मुक्ति के रूप में दिखाई देती हैं, भक्त कहता है मुझे सीता जी भक्ति के रूप में दिखाई देती हैं। लेकिन याद रखना, जो वेदांती हुआ करते हैं, जो वेदांत को मानने वाले वेदांत के अनुयायी हैं, वो कहते हैं कि सीता जी हमारी दृष्टि में तो शांति के रूप में हैं। अगर सीता माँ की कृपा हो गई तो जीवन में शांति आ जाएगी। तो मुक्ति, भक्ति और शांति, इन तीनों का स्वरूप भगवती श्री जानकी जी में देखने को मिलता है। लेकिन सत्य तो यह है कि केकई जी ने भी श्री जानकी जी को स्वीकार किया। केकई जी ने राम और जानकी दोनों को स्वीकार किया। बेटा भरत है, भरत की पत्नी का नाम मांडवी है। क्या नाम है? मांडवी। लेकिन याद रखना, अगर वो मांग रही है तो राम और सीता को मांग मांग रही है, भगवान से प्रार्थना कर रही है कि जो विधि जन्म दे कर छोहू, तो होई राम सिय पूत पतो। अच्छा, ये नहीं कहा कि भरत जैसा बेटा मिले और मांडवी जैसी बहू मिले। इस चौपाई में कहां प्रमाण मिलता है? जबकि भरत बेटा है। अच्छा सही बताओ, भरत केकई को बेटे के रूप में प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ? बेटा तो राम भी है, बेटा तो लक्ष्मण भी है, शत्रुघ्न भी है, लेकिन नियम से अगर नियम पूर्वक आपसे पूछा जाए तो दुनिया यही कहती है कि राम तो कौशल्या माँ के बेटे हैं, भरत केकई माँ के बेटे हैं, लक्ष्मण शत्रुघ्न कौशल्या और सुमित्रा माँ के बेटे हैं। सारी दुनिया यही कहती है कि नहीं? लेकिन केकई क्या कह रही है? भरत जैसा बेटा नहीं, मांडवी जैसी बहू नहीं, जो विध जन्म दे कर छो होए राम सिय पूत पतोहू।
मुझे राम जैसा बेटा चाहिए और सीता जैसी बहू चाहिए। इसका मतलब यह है कि भरत से ज्यादा प्रभावित केकई किससे है? राम से है। मांडवी से ज्यादा प्रभावित केकई सीता जी से है। इतनी प्रभावित है केकई, फिर केकई राम को वन कैसे भेज रही है? क्यों भाई, वन कैसे भेज रही है? तो आइए सुनिए, बहुत महत्वपूर्ण बात आज के प्रसंग में सुनाने जा रहा हूं। ये केकई मां राम जी को वन भेज रही हैं, ये केकई मां नहीं भेज रही हैं। फिर राम जी स्वयं देवताओं को, महात्माओं को, गौ माता को, पृथ्वी माता को, इन सबको आश्वासन दे करके आए हैं। सुनहु, सारे के सारे देवताओं से कहा है कि जन डर पहु मुनि सिद्ध सुरेशा, ओ तुम ही लाग धरी हो नर भेसा। चिंता करने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे कारण ही हम मनुष्य बन के आ रहे हैं। हम जो नारायण से नर बन रहे हैं वो किसके लिए बन रहे हैं? देवताओं के लिए, गौ ब्राह्मणों के लिए, धरती के लिए, इन सब के लिए हम नर बन के आ रहे हैं। ये तो नहीं कहा कि मैं अयोध्या के सिंहासन पर बैठने के लिए, अयोध्या का राजा बनने के लिए आ रहा हूं। कहा हो तो बताओ। ये कहा है कि मैं जाऊंगा पृथ्वी पर, नर बन के लीला करूंगा, लेकिन इस नर लीला में अहम भूमिका अयोध्या धाम की रहेगी। और उस अयोध्या धाम में ते दशरथ कौशल्या रूपा कौशलपुरी प्रगट नर भूपा, तिनके ग्रही अवतरी हो जाई, और रघुकुल तिलक सुचारहु भाई। हम अयोध्या में अपने सहयोगियों के साथ आएंगे, महाराज दशरथ के यहाँ दशरथ को पिता बनाएंगे और कौशल्या को माँ। प्यारे, यहाँ केकई जी चाहती क्या है? केकई जी से पूछा गया कि आप चाहती क्या हो, तो केकई जी ने कहा जो मेरे राम चाहते हैं वही मैं चाहती हूं। समझ रहे हो कि नहीं? जो मेरे राम चाहते हैं वही मैं चाहती हूं। तो राम क्या चाहते हैं? राम का संपूर्ण समर्पण ऋषि मुनि महात्माओं के लिए है। राम का संपूर्ण समर्पण गौ माता के लिए है। क्यों भैया, है कि नहीं? राम का संपूर्ण समर्पण पृथ्वी माता के लिए है। तो राम चाहते क्या हैं? राम यही चाहते हैं कि पृथ्वी से अनाचार दूर हो, गौ माता पर गौ माता पर होने वाला अत्याचार दूर हो। समझ गए हो कि नहीं? और साथ ही साथ ध्यान से सुनने की, शांत होकर सुनना बेटा, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा, प्रवचन ही पूरा गड़बड़ाएगा। तुम तो सुनो बस, और प्रतिक्रिया कुछ नहीं करनी है, सुनना है केवल। गौ मां के अत्याचार को दूर करना है, पृथ्वी के अनाचार को दूर करना है और सारे संसार में मानवता का श्रृंगार करना है, ये राम का लक्ष्य है। अच्छा बोलो, मानव बनकर के मानवता का श्रृंगार अवतारवाद में अगर किसी ने किया है तो सबसे ज्यादा श्री राम ने किया है। बोलो, मानवता का श्रृंगार श्री राम ने किया है अवतारवाद में। अवतार तो बहुत हुए हैं, लेकिन संपूर्ण अवतारवादों में एक राम जी का ऐसा अवतार है जिन्होंने मानवता का श्रृंगार किया है। दानवों को मारने के लिए केकई स्वयं इस बात को बोल रही है कि दानवों को मारने के लिए, दैत्यों को मारने के लिए परशुराम जी का फरसा पर्याप्त है। बोलो, है कि नहीं? परशुराम जी का फरसा सहस्त्र बाहु भुज छेद निहारा परस विलोक महीप कुमारा। परशुराम जी के फरसे में इतनी बड़ी ताकत है कि सहस्त्राबाहु अर्जुन, आपको मालूम होना चाहिए कि रावण भी इतना बलशाली नहीं था जितना सहस्त्राबाहु अर्जुन बलशाली था, लेकिन परशुराम जी के फरसे ने सहस्त्रबाहु, बोलो इतनी भुजाएं काट डाली, रावण के कितनी भुजाएं हैं और सहस्त्रबाहु के कितनी भुजाएं, जल्दी बोलो। तो फिर आप समझ लो हैं कौन बलवान हुआ, सहस्त्राबाहु के बीस भुजा वाला सहस्त्राबाहु। लेकिन सहस्त्रबाहु भुज छेदन हारा ओ परसु बिलोक महीप कुमारा। सहस्त्राबाहु अर्जुन की भुजाओं को काटने वाला ये फरसा। बोलो चाहते परशुराम जी महाराज तो जितने भी दैत्य थे, दानव थे, बोलो उनका संहार कर देते कि नहीं कर देते? कर देते। लेकिन प्यारे परशुराम जी दानवों को समाप्त कर देते, ये ताकत थी। लेकिन केवल दानवों को मारना ही पर्याप्त नहीं है, दानवों को मार देना समस्या का समाधान नहीं है, दानवता सदा सदा के लिए समाप्त कर देना यह सबसे बड़ा समाधान है।